आपको Economics अर्थशास्त्र चुटकियों में समझ आए ना, इसके लिए मैंने कुछ ऐसे शब्द ढूंढे आपके लिए जो आपको Economics समझने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो आइए उन शब्दों पे एक बार नज़र डालते हैं। वो शब्द कौन कौन से हैं, देखिए। वस्तु को खरीदना, ठीक, क्या कहलाता है? क्रय, परचेज। वस्तु को बेचना, सेल, विक्रय कहलाता है। तो वस्तु खरीदना और बेचना क्या हो गया आपका? सेल एंड परचेज, ठीक है। अब यहाँ पे आते हैं वस्तु खरीदने वाला कौन होता है। तो वस्तु खरीदने वाले को क्या कहते हैं? बायर, क्रेता। वस्तु को बेचने वाला सेलर, विक्रेता। अब जो वस्तु होती है, वस्तु को Economics में क्या कहते हैं? गुड्स। क्या कहते हैं? गुड्स, ठीक। और जो कच्चा माल होता है उसे क्या कहते हैं? रॉ मटेरियल। कच्चे माल को क्या कहते हैं? रॉ मटेरियल। जैसे कि धागा हो गया, धागे से कपड़ा बनाना। अब कपड़ा तो आपका क्या होगा? एक फाइनल गुड्स होगा, आपका तैयार माल होगा, पर उससे पहले जो धागा है आपका क्या कहलाएगा? वो कच्चा माल कहलाएगा, ठीक है। उत्पादन क्या होता है? पैदावार, प्रोडक्शन। जैसे कि प्रोडक्शन किसी भी चीज़ का किया जाता है, उत्पादन किया जाता है, ठीक है। श्रमिक क्या कहते हैं उसको? लेबर, मजदूर या श्रम, ठीक है। निवेश को क्या कहते हैं? इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट क्या होती है आपकी? लागत होती है। कर, कर क्या होता है? टैक्स। ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके लिए। कर को क्या कहते हैं? टैक्स, ठीक है। अब राष्ट्रीय आय, राष्ट्रीय आय क्या होती है आपकी? नेशनल इनकम, मतलब देश का धन। अब देश का धन कहाँ से इकट्ठा होता है आपका? कर से। कहाँ से होता है? कर से, टैक्स से। बेरोजगारी, अनएम्प्लॉयमेंट, जिसके पास कोई रोजगार ना हो, ठीक। रेंट क्या होता है आपका? किराया। क्या होता है? किराया। या फिर हम इसे लगान को भी क्या कहते हैं हम लोग? रेंट कहते हैं। देखिए किराया क्या होता है कि किसी बिल्डिंग का हो गया, ठीक, किसी ज़मीन का हो गया। अब लगान क्या होता है कि कुछ टाइम के लिए रेंट एग्रीमेंट होता है ना, जैसे आप लोगों का कुछ टाइम के लिए, या आप लोग खेती कर रहे हैं, सरकारी ज़मीन होती है, वहाँ पे क्या कहते हैं, खेती करने के लिए लगान पे क्या दिया जाता है आपको? ज़मीन दे दी जाती है कि आप इतने समय के लिए, एक निश्चित समय होता है लगान में कि एक निश्चित समय के बाद आप हमें इतना उसका किराया देंगे। उत्तर प्रदेश में इसे होंडा के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। अब आते हैं बाजार। बाजार क्या होता है? Market, ठीक। ब्याज, ब्याज क्या होता है आपका? interest. मुद्रा, देखिए मुद्रा क्या होता है? रुपया, पैसा, इसे क्या कहते हैं? करेंसी। कीमत क्या होता है? प्राइस, ठीक है। जीएसटी, ये देखिए एक तरह का ये क्या है आपका? कर है, टैक्स है। क्या है? जीएसटी। तो जीएसटी का पूरा नाम क्या है? गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, ठीक है।
वस्तुओं और सेवाओं पर कर, कर क्या होता है आपका? टैक्स होता है। ठीक, जीडीपी ये आपकी देश का कितना विकास हुआ है उसका पता करने के लिए किसकी रेटिंग देखी जाती है? जीडीपी की। तो इसे क्या कहते हैं? ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, हिंदी में इसको कहते हैं सकल घरेलू उत्पाद। ठीक है, व्यापार क्या होता है आपका? बिजनेस होता है या व्यवसाय होता है। ठीक, संपत्ति, संपत्ति क्या होती है आपकी? एसेट्स होती है, धन होता है। अब देखिए दो चीजें मैं आपको बता रहा हूं, कभी भी धन आपकी मुद्रा नहीं होती, कभी भी धन आपकी मुद्रा नहीं होती। मुद्रा आपकी अलग है जिसमें आपका रुपया पैसा होगा। ठीक, धन आपकी क्या होगी? संपत्ति। क्या होगी? संपत्ति, जो आपको जिसमें क्या आ जाती है? जमीन, ठीक, बिल्डिंग, मकान हो जाता है, ये सब क्या आ जाता है आपके संपत्ति में। संपत्ति क्या होता है आपका? धन होता है। और मुद्रा क्या होती है आपकी? रुपया पैसा होता है। इसलिए मैंने आपको ये समझाने के लिए थोड़े से Word Meaning ऐसे लिखे जो आपको समझ आ जाए तो आप लोग Economics को बहुत ही अच्छे से समझ सकते हो। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को मेरे समझाने में कुछ दिक्कत नहीं आई होगी। ठीक है, ये जरूर हमेशा याद रखना, धन और मुद्रा कभी भी एक समान नहीं होते। धन होती है जो आपका संपत्ति होता है, जो आपको खानदानी तौर पे मिली होती है या विरासत में मिली होती है या आपने खरीदा होता है। ठीक है, और मुद्रा क्या होती है आपका? रुपया पैसा।